मित्रों नमस्कार। आज के इस विशेष कार्यक्रम स्वतंत्रता आंदोलन में भीमा नायक का योगदान, आज हम इस विषय पे बात करेंगे। दोस्तों, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में न जाने ऐसे कितने अनसंग हीरो रहे जिन्होंने अपना योगदान ही नहीं दिया बल्कि अपना जीवन भी राष्ट्र के लिए समर्पित कर दिया। पर शायद कहीं न कहीं वो कहानियों में छुप गए, वो उनकी बातें, उनके किस्से, उनकी जो जुझारूपन था, स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी जो सक्रियता थी, वो जनमानस तक या तो पहुंची नहीं और या तो पहुंची तो इतनी कम कि शायद अभी और भी ज़रूरत है कि हमारे आने वाली पीढ़ी, जिन्हें उन सभी के लिए कृतज्ञ होना चाहिए, वो इस बारे में जाने। और इस विषय पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं श्री वसंत निर्गुणे जी, पूर्व सर्वेक्षण अधिकारी, आदिवासी लोक कला एवं बोली विकास अकादमी भोपाल से। आप लोक कला एवं जनजाति अध्येता हैं। आदरणीय वसंत जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। मित्रों, एक बात बता दूं कि वसंत जी का ऐसे जननायकों के ऊपर अध्ययन है और विस्तार से बहुत सारा आपने काम किया हुआ है विभाग में रहते हुए। तो हम शुरुआत करने जा रहे हैं भीमा नायक के बारे में। तो इसी प्रश्न के साथ कि भीमा नायक कौन है और उनके बारे में थोड़ी सी बात से हम शुरू करते हैं।
भीमा नायक एक ऐसे अज्ञात जननायक रहे हैं जिनका बहुत दिनों तक लोगों को नाम तक पता नहीं था।
जी।
और इसके लिए मैं जो उनका जो प्रामाणिक उनकी जीवनी और इसको प्रकाश में लाने के लिए मैं दो लोगों का बड़ा उपकार मानता हूँ और धन्यवाद देता हूँ कि एक तो है स्वराज संस्थान संचालनालय भोपाल और दूसरे जिन्होंने भीमा नायक की जीवनी जीवन को लोक से उठा करके हमारे तक पहुंचाया, वो है doctor M L Verma Nikunj, Barwani के प्रोफेसर हैं।
जी। जी। बिल्कुल। जी। जी।
और मैं उनका बहुत आभार मानता हूं कि उनकी वजह से ये भीमा नायक नाम की किताब, जिसमें उनकी एक प्रामाणिक जीवनी हमें मिलती है, हम जान सके कि भीमा क्या थे।
जी जी। जी।
अभी तक हम लोगों को पता नहीं था कि भीमा किस चीज़ का नाम है। और उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन, ताज्जुब ये है कि अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के पहले उनका जो आ, जो स्वतंत्रता की चेतना थी और वो जनजातियों में चेतना लाना एक मामूली बात नहीं थी।
जी। जी।
स्मरणीय है कि उनका जन्म 1815 में होता है, सन 1815 में।
अच्छा, मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बहुत पहले।
और अठ हाँ, तब तो लोगों में स्वतंत्रता की चेतना भी नहीं थी।
बिल्कुल।
गांधी भी प्रयास कर रहे थे, है ना, लेकिन जब वो जनजातियों में, लेकिन इसी इसी दौर में भीमा नायक का जन्म होता है और उनके पिता रामा थे।
जी।
और ऐसा कहते हैं कि वो मानसिंह, राजा मानसिंह राजस्थान के जो हुए हैं, उसकी सेना में थे और वो बहुत वीर पुरुष थे।
जी जी।
किसी वश, किसी कारणवश जो है राजस्थान से वो निमाड़ में आके बड़वानी के पास सिलावत गांव है, वहाँ एक भीलों का भीलों का जो फलिया था वहाँ रहने लगे।
जी।
वहीं पर उनका विवाह होता है एक राजपूत महिला से, जो जिनका नाम गंगूबाई था।
जी।
इसके साथ ही साथ गंगूबाई के बाद में एक और विवाह करते हैं जो एक भील लड़की थी, भील युवती थी, इसका नाम था सुरसी।
जी। सुरसी।
हाँ, तो गंगूबाई के दो पुत्र हुए, एक तो खाजा नायक और दूसरा नारायण नायक।
जी।
और सुरसी के दो पुत्र हुए, एक का नाम था भीमा नायक और दूसरे का शंकर नायक। और ये वहाँ सिलावत के पास में एक फलिया में रहते थे।
अच्छा।
और पिता चूँकि सेना से वो अज्ञात कारणों से भाग करके आए थे और निमाड़ में रहने लगे थे, लेकिन वो बहुत वीर थे। और इसके साथ साथ वह योद्धा ही नहीं थे, बल्कि वो औजार हथियार बनाने के भी बड़े कुशल थे।
जी।
तो
मित्रों, कितनी आ, कमाल की बात है कि हम बात कर रहे हैं 1815 की, यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के काफ़ी सालों पहले, और वो भी जनजाति में देश की स्वतंत्रता के लिए ये भाव आना, और न केवल भाव आना बल्कि अपने आप को संगठित करके, अभी हम लोग बसंत जी से सवाल भी पूछेंगे और जानेंगे भी कि उनने कैसे लोग इकट्ठे किए, कितने लोग इकट्ठे किए। और यहाँ से बस मैं शुरू करना चाहता हूँ कि किस तरीके से उन्होंने लोगों को संगठित किया और अंग्रेज़ों के प्रति ये आंदोलन का, क्रांति का भाव कैसे आया और कहाँ आया।
एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपको बताना चाहता हूँ कि जब सुरसी गर्भवती थी तब वहाँ एक सन्यासी उसके गांव में आता है, जो वो उसको देख के कहता है कि सुरसी जो तुम्हारे पेट में गर्भ पल रहा है वो एक दिन बहुत बड़ा आदमी बनेगा और वो इतना वीर और साहसी होगा और उसके साथ साथ दयालु होगा और परोपकारी भी होगा।
जी जी जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
मुझे लग रहा है कि आपका ये पुत्र एक क्रांतिकारी वीर नायक की तरह स्थापित होगा।
क्या बात। जी।
तो यही बात आगे चल करके वो आ, हमें उसके जीवन में ये मिलती है। ये प्रमाण जो है हमको बहुत सारे उनके लोकगीतों में मिलते हैं, उनके गीतों में मिलते हैं, जनजाति गीतों में मिलते हैं, क्योंकि ऐसे जननायकों का आ, हमारे पास इतिहास में कोई नाम दर्ज नहीं है।
अच्छा। अच्छा। जी जी जी।
लेकिन लोक की आँख जो होती है वह बहुत तेज होती है, ऐसे लोगों को पहचान लेती है और वो अपनी स्मृति में गीतों के माध्यम से, कथाओं के माध्यम से, किंवदंतियों के माध्यम से वो वो हमेशा के लिए उसको अजर अमर कर देती, अमर कर देती है।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल बात है। हाँ। हाँ, और वो पीढ़ी दर पीढ़ी आगे जाते जाते, बिल्कुल सही बात है।
और आज वैसे ही एक गीत के बारे में मैं कहना चाहूँगा कि एक गीत है, जनजाति का गीत है, भीली भाषा का गीत है।
जी। अच्छा।
उसमें कहा गया है कि बोन ने फौजो आयो रे, तीना खूब रोवाड़े रे भोगाड़े रे, ओमार तीना दुई बीस न दुई, माणस्या ओखा जोगाड़े रे, सोरसी नो लोल तोन दोय हुआ माणस्या, चोन चाँद ने तारा रोय से धरती पर पर नोस रहस्य जी।
हाँ।
ये भाव ये है कि उस एक एक धरती पर एक ऐसा व्यक्ति आया है जिसने अंग्रेज़ों को भगा मार मार के भगाएगा, और उसकी उम्र उस समय दो बीस और दो, मतलब बीस बीस यानी चालीस और दो यानी दो, वो गिनती इस तरह से लगाते थे।
वाह। बयालीस। अच्छा अच्छा।
बयालीस वर्ष का था जब स्वतंत्रता आंदोलन में, है ना, भीमा नायक।
ओ जी जी जी।
तो उन्होंने कहा कि वो बयालीस साल का जो पैदा हुआ पुत्र है वो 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 जब तक धरती रहेगी, जब तक चाँद तारे रहेंगे, तब तक इसका नाम हमेशा रहेगा।
बिल्कुल, जब तक सूरज चाँद रहेगा भीमा तेरा नाम रहेगा, बिल्कुल सही बात है।
ये ये गीत कहता है, ये गीत कहता है, जनगीत कहता है, और तब से ही वो जननायक बन गया था।
वाह।
हाँ।
दोस्तों, कितनी वैज्ञानिक बात लगती है, कितनी समझदारीपूर्ण बात लगती है जब हम ये देखते हैं, जानते हैं ऐसे।
अब
मैं तो रोमांचित हो उठता हूँ जब जानता हूँ ऐसे जननायकों के बारे में जिन्होंने बिना किसी आ, मैं भी बात करने वाला हूँ कि क्या उनके मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन रहे होंगे, कैसे उन्होंने उस समय एक दूसरे से बात की होगी, कितने डिस्टेंसेस तय किए होंगे, कैसे हथियार जुटाए होंगे उस उन लोगों के खिलाफ जो फुली इक्विप्ड थे, विश्व में सबसे ज़्यादा डेवलप्ड थे अंग्रेज, ब्रिटिशर्स। सर, मेरा यही प्रश्न है अभी।
जी, आ, अंग्रेज़ों के खिलाफ वो कैसे हुआ, इसके लिए भी एक छोटी सी उनके जीवन के बारे में एक कथा है।
जी। जी जी सर।
जब उसके पिता, चूँकि वो तो पिता तो हथियार बनाते थे घर में, और तीर तलवार बर्छी और तीर धनुष, क्योंकि भील लोग तो तीर धनुष चलाने में बहुत अचूक होते हैं, उनका निशाना हमेशा अचूक रहता है।
जी जी। जी।
तो ये उसके पिता से उसने सब ये बचपन में सब सीख लिया था। लेकिन एक बार क्या होता है कि भीमा घर पे नहीं रहता है और कुछ अंग्रेज आते हैं उसके घर पर और उसके पिता को पूरे घर में तलाश करते हैं, तो पिता वहीं मिल जाते हैं। तो उसको जो है उसकी बंदूक की नोक से, बंदूक की जो पीछे की बूट होती है उससे उस उनको मारते हैं बुरी तरह से।
जी जी।
और उसकी माँ जो सुरसी रहती है वो आ, को भी प्रताड़ित करते हैं, अपमानित करते हैं।
जी। हाँ।
और जब वो भीमा नायक आता है, जब उस समय वो रहा होगा तेईस चौबीस साल का, तो उसको बड़ा क्रोध आता है।
जी।
माँ कहती है कि बेटा ऐसा ऐसा अंग्रेज़ों ने आपके पिता के साथ और मेरे साथ भी अपमान किया।
जी।
वो अपमान उसको मन में लग जाती है और तब वो अंग्रेज़ों के खिलाफ हो जाता है।
वाह।
और तब से उसके मन में ये होता है कि मैं अंग्रेज़ों को इसका बदला लूँगा, इस अपमान का मैं बदला लूँगा।
वाह।
तब से वो क्रांतिकारी बन जाता है और फिर अपने गांव के युवकों को और आसपास के जितने भी लोग रहते थे भील, उन सबको इकट्ठा करता है और एक सेना बनाता है। उसकी टुकड़ी में शुरू में 25 लोग आए, फिर 50 लोग आए, फिर 100 लोग आए, धीरे धीरे करके उसके पास 2000 लोग इकट्ठे हो गए और जिन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई लड़ते रहे।
जी।
और उसने अपने गांव में, जहां वो सिलावत गांव था, और उस गांव के पास में एक टेकड़ी थी, उस पर एक गढ़ी बनाई और उसमें सैनिकों को रखता, प्रशिक्षण देता था वो खुद, क्योंकि तीर तलवार बर्छी और तीर धनुष चलाना तो जानता ही था, उनको भी वो सिखाता था।
अच्छा।
उसको एक, उनको एक अनुशासन में बांधता था और जैसे सिपाही युद्ध में लड़ते हैं उनकी सारी ट्रेनिंग, उसकी प्रशिक्षण वो खुद देता था। इस तरह से उसने सेना बनाई।
जी। दोस्तों, वसंत जी ने एक बहुत ही कमाल की बात यहाँ बताई कि वो किस तरीके से उसने लोगों को जुटाया और गढ़ी बनाई और वहाँ लोगों को ट्रेनिंग दी, प्रॉपर एक ट्रेनिंग देके, ताकि वो सीधे युद्ध में ना उतरें, अपने आप की न केवल सुरक्षा कर पाएँ बल्कि युद्ध अच्छे से लड़ पाएँ। मनोविज्ञान में ये कहा जाता है कि एक शब्द आता है, उसे हम बोलते हैं ग्रुप बिहेवियर। हम जब किसी ग्रुप में होते हैं तो हम व्यवहार कैसे करते हैं और कितना टाइट। तो दोस्तों, साइकोलॉजी की किताब में जब बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं ग्रुप बिहेवियर के, तो एक बात लिखी जाती है कि जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ग्रुप बिहेवियर होता है, आदरणीय सर ये बताना चाहता हूँ कि वो जनजातियों का होता है, वो ट्राइब्स का होता है।
एक बात और यहाँ मेरे को मुझे याद आई, अब मनोविज्ञान की बात कर रहे हैं तो भीमा नायक जो था वो बहुत बड़ा फेस रीडर था।
जी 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 क्या बात।
वो चेहरे से जान लेता था कि ये आदमी मेरे साथ विश्वासघात करेगा या नहीं करेगा। तो उसके दल में जितने भी लोग थे उन्होंने आज तक उसके साथ विश्वासघात नहीं किया था, क्योंकि ऐसे लोगों को अगर विश्वासघात उसको मालूम पड़ जाता था कि ये विश्व विश्वासघात करेगा तो उसको तुरंत अपने दल से बाहर कर देता।
जी। जी।
मतलब एक तरह से सारा पूरा मनोविज्ञान को वो जानता था व्यक्ति के और उसको पहचानता था। और ऐसा कहते हैं कि उसके दल में एक भी व्यक्ति ने ऐसा विश्वासघात नहीं किया। अंत में जब उस, उसको विश्वासघात किया तो वो भी एक अलग कथा है।
जी।
जी जी
दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है और मैं तो धन्यवाद भी देना चाहूँगा और आभार भी व्यक्त करना चाहूँगा वसंत निर्गुणे जी का और आपकी ही तरह के अध्येताओं का, आपके विभाग का, स्वराज संस्थान का और जो आदिम जाति विभाग और बोली वाले जो काम कर रहे हैं वो लोग, कि इन्होंने गीतों के माध्यम से, लोक कथाओं के माध्यम से, किंवदंती के माध्यम से शोध कर करके, रिसर्च करके उन चीज़ों को निकाला और हम तक सहज भाषा में उपलब्ध कराया। क्योंकि जो, जो चंद पंक्तियाँ आपने पुस्तक से पढ़ी, जो मुझे समझ में आया कि वो मालवी और निमाड़ी और थोड़ी सी राजस्थानी मिक्स बोली रही, जो भीली भाषा जिसे हम बोलते हैं, तो उसे लेना, उसे पढ़ना, समझना और हम सब तक पहुंचाना दोस्तों बहुत ज़रूरी है।
जी भीली भाषा, भीली जी।
आज जब हम आधुनिकता की दौड़ में दौड़ते चले जा रहे हैं, ऐसे में हमें मालूम होना बहुत ज़रूरी है कि हमारी जड़ें कहाँ से आई हैं और वो लोग कौन से हैं जिन्होंने हमारे राष्ट्र के लिए, हमारे लिए, हमारी स्वतंत्रता के लिए अपने जीवन का बलिदान दिया है। मित्रों, हम अभी बात कर रहे हैं श्री वसंत निर्गुणे जी से। आप लोक एवं जनजाति अध्येता हैं।
अंग, अंग्रेजों के निगाह में वो कब आता है?
अब जी जी जी
क्योंकि ये तो छुटपुट करता था अपने आ, आ, लोगों से, आ, लोगों के सहारे से वो अपनी सेना को बना रहा था।
हाँ हाँ। जी।
लेकिन अंग्रेज़ों के खिलाफ और अंग्रेज़ों की निगाह में उसका विद्रोह कब आता है?
हम्म।
सिलावत और उसके गांव के बीच में जो रास्ता था, वहाँ अंग्रेज़ लोगों को पता लगा कि इसका इसकी गतिविधियाँ यहाँ होती है, तो अंग्रेज़ लोग उसको ढूंढने के लिए आते थे, पकड़ने के लिए आते थे, हैं?
हम्म। अच्छा। वो गढ़ी वाली खबर गई होगी उन तक, गढ़ी पे प्रशिक्षण और ये सब खबरें गई होंगी।
हाँ, गढ़ी का प्रशिक्षण उसको तो ये पता लगता।
जी।
तो ये झाड़ियों में छुप करके उन पर तीर चलाता था और रात में जब अंधेरे में वो अचूक निशाना उसका होता था और वो अंग्रेज़ों को तीर से घायल कर देता था। तो ये वो रास्ता सिलावत का बड़वानी तक का जो रास्ता है चौदह या पच्चीस किलोमीटर के बीच का, इस बीच को ऐसा आतंक का रास्ता समझ लिया था अंग्रेज़ों ने।
हाँ हाँ।
उधर जाना मुश्किल हो गया था अंग्रेज़ों का और वो डरने लगे थे। तब पता लगा कि इसका नायक जो है वो भीमा नायक है अंग्रेज़ों को, और उस पर उस पर फिर निगाह रखी जाने लगी कि यह क्या करता है।
जी।
एक बार उन्होंने अपनी सेना के लिए आ, जब उसके पिता का देहावसान हो गया रामा जी का, और रामा चूँकि मूलतः भील और राजपूत जाति से उत्पन्न मिश्रित जाति से था वो, है ना, वो उसकी माँ राजपूत थी और पिता भील था, इसलिए वो अपने आप को राजपूत ही कहता था।
जी। जी।
आज भी जो भिलाला लोग हैं, आज भी भील लोगों में जो भिलाला वो बुझाती है, वो अपने आप को राजपूत ही कहते हैं।
हम्म। जी। एक भिलाला एक जी जी। ओ।
तो वो जो उसके पिता थे वो भिलाला था और वो एक तरह से अपने आप को राजपूत ही समझता था। लेकिन वो जो गंगूबाई थी वो तो रा, वो राजपूत थी वो, और ये इसलिए उसकी जो संतानें हुई ख्वाजा नायक और शंकर नायक, वो अपने आप को राजपूत ही कहते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये ये जो सुरसी का पुत्र था, भील स्त्री का पुत्र था, इसलिए ये अपने आप को भील ही कहता था, भील, इसलिए इसको भील नायक कहते हैं।
जी जी। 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 भील ही कहता था। मतलब तो ख्वाजा नायक और इसकी जब हम बात करते हैं तो मतलब ये लोग स्टेप ब्रदर हुए, सौतेले भाई हुए उस।
हाँ हाँ, वो ख्वाजा नायक उनसे दस वर्ष बड़ा था।
जी।
ख्वाजा नायक जो था वो दस वर्ष बड़ा था और उसने अपनी अलग बना रखी। जब पिता शांत हो गए तो वो उसका लालन पालन महाराष्ट्र में उसके मामा के यहाँ हुआ।
जी जी जी। आ, सर इन्हें मतलब गरीबों के मसीहा के तौर पे भी माना गया उस जगहों पे, तो किस किस तरीके से मतलब इस आंदोलन के अलावा और क्या गतिविधियां वो करा करते थे?
असल में जब अंग्रेज़ों के विरुद्ध हो गया, वो विद्रोह कर दिया उसने, तो इसने अपने मन में ये भी सोचा कि मेरे गांव में जो लोग अंग्रेज़ों की मदद करते हैं वे भी मेरे दुश्मन हैं।
जी। जी।
तो गांव के या शहरों के जो सेठ साहूकार और ऐसे लोग थे जो अंग्रेज़ों का गुणगान करते थे और अंग्रेज़ों अंग्रेज़ों के पिट्टू थे, यानी कहना चाहिए अंग्रेज़ों अंग्रेज़ से मिले हुए थे, उनको भी लूटना शुरू कर दिया।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो ऐसे वो ये ऐसे धनाढ्य लोगों से, साहूकार लोगों का धन लूटता था और वो गरीबों में बांट दिया करता था।
जी।
और यहाँ तक कि गरीबों में किसी लड़की का विवाह नहीं हो रहा है तो वो वहाँ पहुँच जाता था और पूरा विवाह का खर्च उठाकर उनको देता था और वो विवाह करवाता था। इसीलिए उसको हर घर में लोकगीतों में ये सब मिलता है, उनके गीतों में मिलता है। वो कहते हैं कि ऐसा था भीमा कि जब कोई गरीब याद करता था वो उपस्थित हो जाता था और अपनी मदद के लिए हमेशा।
जी।
जैसे लड़की का विवाह नहीं हो रहा है तो वो खुद जा कर के उनको आ, मदद करता था, आर्थिक मदद, और उसके विवाह में सम्मिलित होता था। इसलिए उसका सम्मान गरीबों में सबसे अधिक था। लेकिन जो लोग अंग्रेज़ों के पक्ष में थे उन उन लोगों को वो लूटता था।
जी।
एक बार उन्होंने एक साहूकार से और अलीराजपुर के साहूकारों से उन्होंने चालीस हज़ार रुपये, उस समय की बात कर रहा हूँ मैं, ती, सन तीस के आसपास की बात होगी, तीस या बत्तीस के आसपास।
जी। ओह!
तब अलीराजपुर के साहूकारों और राजा, वहाँ के जो राजा थे भील राजा, उसको वो लूटता है और तब से अंग्रेज़ों के और निगाह में चढ़ जाता है। और इस तरह से जो चालीस हज़ार रुपये उसने अपनी आधी सेना के लिए रखे और आधा पैसा गरीबों में उसने बांटा, इसलिए वो मसीहा कहा जाता है।
जी, जी, जी। जी। आदरणीय बसंत जी, जो आपने बात बताई, मतलब हम स्वतंत्रता संग्राम की बात करें और आज से लगभग इतने सारे वर्षों पूर्व, यानी कि 1800 के आसपास की बात है, अठारह सौ सत्तावन के पहले की बात है। और यहाँ पर एक बहुत कमाल की चीज़ निकल के आती है कि न केवल स्वतंत्रता आंदोलन की बात हो रही है, सोशल रिफॉर्म्स भी, ये शब्द शायद बोलने में हमें बहुत बड़ा लगे मगर उस वक्त के लिए ये बहुत ही उपयुक्त शब्द है। एक शब्द और दिमाग में आया था कि ये जो आदिवासी लोग होते हैं, ये लोग बहुत ज़्यादा मतलब ईश पूजा, ईश भगवान की पूजा, देवी देवताओं की पूजा, बड़ा इनका एक बहुत टाइट you know grouping होती है उस चीज़ को लेके।
जी।
तो क्या भीमा भी इस तरह की किसी मतलब एक्टिविटीज़ में देवी भक्ति या देव भक्ति या इस तरह के?
हाँ हाँ, वो वो देवी भक्त था, उसकी कुल देवी का नाम था मंजरी देवी, मंजरी देवी।
मंजरी देवी, वाह।
लेकिन वह अंजड़ एक गांव निमाड़ में, चूँकि ये पूरी गतिविधि, चूँकि निमाड़ का नाम आया है तो पूरा जो है भीमा नायक की संपूर्ण गतिविधि निमाड़ था।
हाँ। हाँ। जी।
वो बड़वानी, अंजड़, राजपुर, खंडवा, खरगोन और इधर सनावद बड़वा तक उसकी गतिविधियाँ। मल्लेश्वर, जो मल्लेश्वर अंग्रेज़ों का अंग्रेज़ों की वहाँ पर सेना रहती थी, एक सार्जेंट रहता था मल्लेश्वर में, वहाँ तक उसकी गतिविधि थी और जेल बनाई थी उन्होंने कैदियों के लिए, तो वहाँ वहाँ तक उसके धावे होते थे।
जी। जी। हाँ।
तो इस तरह से संपूर्ण निमाड़ में एक चेतना जो जगाई स्वतंत्रता की। और उस समय स्वतंत्रता आंदोलन के पूर्व, जबकि झांसी की रानी का कोई नाम उस समय तक नहीं जानता था, तब उसने एक जनजातियों में ऐसी चेतना, और मल्लेश्वर में ऐसा कहते हैं कि 300 महिलाओं को इकट्ठी करके अंग्रेजों का विरोध करने जेल में, जेल के सामने खड़े हुए थे।
जी, जी, जी। वाह।
तो उस समय की आ, मैं कह रहा हूँ कि ये चेतना जो है भीमा में अचानक रूप से नहीं आई थी, उसके पीछे देवी का भी आ, कुछ कृपा थी।
जी। जी।
जब जिस देवी को ये पूजा करता था आ, वो मंजरी देवी कहलाती थी, उसकी कुल देवी थी।
बसंत जी, जी, जी।
इसके साथ ही साथ उनकी जो माँ थी ना, वो जड़ी बूटियों की बहुत बड़ी जानकार थी।
हाँ। क्या बात।
और जब पिता शांत हो गए तो वो बहुत निराश हो गया था।
उसी समय एक दौलत राम करके, दौलत सिंह करके एक सेना आ, सेना में था, वो भी अंग्रेज सेना में था, वहाँ से विद्रोह करके निमाड़ में वो भी आया था। वो इसका मित्र हो जाता है और उसके सहारे से एक बड़ी सेना बनाते हैं।
अच्छा। इसके कुछ, इनके कुछ और भी मित्र थे इनके, वो उनके अगर हम उनके बारे में थोड़ा जान पाएं।
हाँ, मतलब देखिए, जब दस वर्ष के के बाद जब ये ख्वाजा नायक जो उनके बड़े भाई थे, वो महाराष्ट्र में इसका आंदोलन कर रहे थे।
जी। हाँ। अच्छा।
वो सेंधवा में उनका वो अधिनायक थे सेंधवा के, निमाड़ का ही हिस्सा है सेंधवा, वहाँ का अधिनायक।
जी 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 जी।
अंग्रेज अंग्रेजों की अंग्रेजों की नौकरी भी की उसने, ख्वाजा नायक ने।
अच्छा।
हाँ, वहाँ बॉर्डर पे वार्डन उसको बनाया गया था, लेकिन कभी वो उसको गिरफ्तार भी कर लेती थी और कभी उसको मुक्त भी कर देती थी ख्वाजा नायक, क्योंकि वो भी वीर था। तो एक बार वो मिलने के लिए सुरसी अपनी, जब उसकी माँ का भी देहावसान हो जाता है गंगूबाई का, तब वो अपनी छोटी माँ से मिलने आता है।
जी।
वहाँ इस भीमा नायक से उसकी मुलाकात होती है और सुरसी ये कहती है, बेटा ये जो काम करने कर रहा है, तो उस समय सुरसी को वो याद आता है जब गर्भ में सन्यासी ने कहा था कि यह आदमी कभी वीर बनेगा और दयालु होगा, गरीबों की सेवा करेगा।
ओ, क्या बात।
वो देख रही थी कि मेरा बेटा गरीबों की भी सेवा कर रहा है और देश के लिए, मातृभूमि के लिए अंग्रेजों से लड़ भी रहा है। तब वो ख्वाजा से कहती है, बेटा तू भी इसके साथ हो जा।
जी।
और वो ख्वाजा जो है अपनी पूरी सेना लेकर के, उसके पास डेढ़ हज़ार आदमी थे सेना के, वो लेकर के महाराष्ट्र से यहाँ आता है। सेंधवा में उसकी उसकी गढ़ी होती है और वो भीमा नायक और और ख्वाजा नायक दोनों भाई, वो दस साल बड़ा था, वो बड़े बड़ा सम्मान करता था उनका, और अपने भाई के साथ मिल करके उसने एक, एक बहुत ज़बरदस्त निमाड़ में आंदोलन खड़ा किया।
जी। जी।
और ख़ास करके भील क्षेत्र में, भील लोग तो इतने उसके भक्त थे कि एक आवाज़ में रात में खड़े हो जाते थे और उसके साथ चलने को तैयार होते।
जी। जी। आ, दोस्तों, अभी इतना इंटरेस्टिंग है ये विषय और इतने सारे प्रश्न हैं और इतने अच्छे से आदरणीय वसंत निर्गुणे जी इन सारे सवालों के हमें जवाब दे रहे हैं। निश्चित रूप से जो स्वराज संस्थान ने भीमा नायक पे पुस्तक निकाली है उससे भीमा नायक के बारे में बहुत सारी जानकारी निकाली जा सकती है, मगर न केवल स्वतंत्रता आंदोलन के बारे में बल्कि वो बेसिक बैकग्राउंड, वो बेसिक कारण जिसके कारण से भीमा नायक एक जननायक बना और उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी भागीदारी दी और अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए किस तरीके से उन्होंने प्रशिक्षण किया, उस समय महिलाओं को जोड़ा और लगभग 2000 लोगों की अपनी you know एक सेनानुमा गठित करी और कितना कुछ है हमारे जननायकों के बारे में जानने के लिए। बसंत जी, अगर समय की मर्यादा नहीं होती तो हम बहुत सारे सवाल और पूछते, मगर आपने बहुत सुंदरता से उत्तर दिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। मित्रों, इसी तरह के कई अनसंग हीरोज़ के बारे में जानने के लिए हम आपके साथ लगातार विशेष कार्यक्रम के थ्रू मिलते रहेंगे। अगले कार्यक्रम तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।